बीटी नियूस के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूँँ केवटी थाना के पराड़ी निवासी मंतोष कुमार को मंगलवार को कुछ लोगों ने पीट पीट कर मार डाला बताया जाता है कि वह मार पीट की एक घटना में नामजद था उसी का बयान दर्ज करवाने वह नियाले पहुँचा था बयान दर्ज करवा कर वह जब घर लोट था उसी करम में कुछ लोगों ने उसे घेरल कर बुरी तरह से पिटाई कर दे इससे वह बेहोस हो गया वही बेहोसी हालत में जब DMCS इमर्जन्सी विभाग में ले गया गया तो वहां उन्हें मिर्ट घोसित कर दिया गया जो हो जिसके मेरा भाइद बना अरदी न्चौक सिनी से जाए हमामात करते हैं न्चौक बढ़ते जा रहे हैं जाने के करम में वहाँ तो जो साम दे इसससे प्याइब प्राइब दिया जाए है प्राइब दिया जाए है पुलिस ने डीम्सी एच इमर्जेंसी लेकर आई जहां डॉक्टर ने सगन जाच परताल के बाद उसे मिर्त घोसित कर दिया मिर्त के पास से मिले वोटर पहचान पतर के नुसार नाम मुहमद असरप अली उम्र 32 वर्ष पिता मुहमद सारिबीर अली संतोस नगर जीला रायपूर 36 गट बताया जा रहा है वही पुलिस के मताविक गस्ती के दोरान बेला पिट्रोल पंप के पास से गुजरने के करम में लोगों की भीर देख वहां गएं और लोगों ने बताया कि यहां एक आदमी लेटा हुआ है पुलिस ने सिपायों की मदद से उस आदमी को अपने गारी में लाद कर DMCH इमर्जेंसी विभाग में लेकर पहुँच गए डॉक्टर दोरा सागन जाच परताल करने के बाद उसे मिर्थ घोंशित कर दिया गया उसके सरीर पर किसी भी तरह की जखम का निसान नहीं था इसलिए पुलिस को अभी तक उनकी मौत का कोई कारण पता नहीं चल पाया है इसके बास से बरामत वोटर कार्ड, ATM कार्ड और कुछ पेपर के अलावा 30 रुपे मिले हैं वहीं मिले पहचान पत्र के अधार पर आगे ही करवाई जारी है दरबंगा कोट परीसर में कैदियों के परीजरों ने जम कर हंगामा किया पिलिस द्वारा कोट परीसर एबम हाजत में कैदियों को पीटने का भी आरोप लगया है बुद्वार को दरबंगा कैदियों के परीजरों ने लगतार हो रहा है कैदियों के साथ अभधर वेभार को देखते हुए दरबंगा कोट परीजरों में जम कर हंगामा किया वही परीजनों का कहना है कि लगातार जेल में उनके परीजन को काफी परतारित क्या जाता है साथ ही साथ समय समय पर मारने की भी धमकी दी जाती है वही बवीता देवी के द्वारा अपने पुत्र कुंदन महतो को जेल में पीटने जाने एवं जान से मानने की धंकी देने का आरोप लगा गया है उन्होंने ये भी कहा है कि आज जब मेरा पुत्र कोट से हाजरी करके जा रहा था तभी हाजत प्रभारी एवं सिफाही बल के द्वारा मेरे पुत्र कुंदन महतो एवं साथ ही दो करादीन अभी विक्तो को बुई तरह से पीटा गया है वही SSP से नया है सहीत बचाओ की भी मांगी है वह दो लाएं वांद बहादूर पुर्जाना के विदा पापा ने कि लिए जाते रहता है तो दूर करने साथ है प्राइल नंबर है 112 22 उसका इलोगा प्यूग्द है करा दिन अभ्यूग्द है 117 बटाइक इसका करा दिन अभ्यूग्द है अभी SSP से स्पेसल कोर्ट में उलोग गया ता उसका गवाही आया हुआ था गवाही देने के लिए आया हुआ था गवाही देकर के जैसे ही रास्ते से लिक्रा है गवाही घुजर गया हम लोग अपने कोट के रूम के ओफिस के तरफ चल गया है लोग इधर आ रहा है रास्ते में उसके कुछ पुलिस कर्मी लेकर गया है और उसके वाद जो अंदर में पुरी तरीके से मारा है यहां पर पूरा लोग का हुजूम जागा है देखा है सारे लोग परते अच्छ दर्सी हैं पुलिस का जो किर्त है हाजत अब किस ग्राउंड से किस हिसाब से यह जैतना भी इस केस में उसकोट में यह जड़ीकारी सारे के सारे को सस्पیंड करना चाहिए और यह बड़िया पर भीनस रोग से संबंदि गंफिर वीमार्योंका मुफ्थ मेलाजिध किसका प्रदान मंत्री जनारों के योजना में अपना नाप विस्तु की सबसे बरी स्वास सुभधाओं का उठाएं लाब आधुनिक और्थो पेडिक सुभधा और्थो इसकोपी स्पाइन सर्जरी फ्रेक्शर का त्याधुनिक इलास पचास परशों से आपका विश्वासी गूबे क्रीमे अपने उठ्क्रिष्ट सेवाँ के लिए कल राश्ट्रे और अंतुराश्ट्रे अवार्डों से सम्मानत ब्रक्टर सुरील दुबे के द्वारा सभी तरह के योंगोग, गुप्तरोग एवं चर्मोगो का सफल लाज नीसंतान दंपत्ती एक बार अवश्य मिलें दुबे कीनेक, सुभाश मार्केट, लंगर टोली चुराहा, पत्ना का फोरले, नेशनल हाईवे सरक 57 के सहापूर, चक्का के पास एक यातरी बस और पाइक की जवरदस टकर होने से पाइक सबार दो लोग बुरी तरह जखनी हो गए, दोने की हालत बेहर नाजुक हाल में तत्काल अस्थानिय लोगों और पुलिसों की मदद से इलाज के लिए ज इसमें एक की हालत काफी चिंताजनक बनी हुई है, घटना दर्वंगा के मभी थाना के शाहपूर इलाके में हुई, अस्थानिय लोगों की माने तो जहां घटना हुई है, वहां तत्काल एक ही लेन से वहन का आवागवन चालू है, ऐसे में तेज गती से एक बस आ रही थी जबकि इसी बस के पीछे पीछे बाइक सवार दोनों वैक्ती भी आ रहे थे, तबी सरक किनारे एक यातरी ने बस को रोकने के लिए हाथ दिया, बस चालक ने तभी अचानक देख लगा दी, इस सवार जब तक समल था, उससे पहले बाइक बस में पीछे से जाटक रही, और मौके पर दोनों सरक पर धराम से गिर गए, दोनों के सर से काफी खोन निकल रहा था, घायल वक्ती का सांच चलता देख लोगों ने तुरंत घायल को मदद पहुचाया, और घटना की सुचना ततकाल पुलिस को भी दी, हलनकि पुलिस ने जल्दबाजी की बात कर कैमरे पर ततकाल कुछ नहीं बोले मुख सचीब बिहार, आमिर सुहानी के आदेश के आलोक में आज जिले के सभी परादीकारियों के दोरा बिभिन प्रखंडों के एक-एक पंचाहित के सभी योजना हो यथा मुख मंत्री साथ निश्चय योजना के अंतरगत, हर घर नल का जल, घर तक पक्की गली नली योजना, आंगनवारी केंद्र, सभी बिद्ध्याले संचालन विवस्था, आवास्य छात्रावास, आवास्य बिद्ध्याले, ठान मंत्री गरामिन, आवास्योजना, पतादीकारी को अबगत कराया गया, उलेखनी है कि जिले के जितने भी परखंड के वर्य पतादीकारी है, सभी को एक एक पंचायत आवांटित किया गया था, इसके साथ ही सभी परखंड विकाज पतादीकारी, अंचला आदीकारी, एवं सभी संबंदित विभाग के इस परकार जीले के आज 58 पताधिकारियों दोरा अपने अपने अवंटित पंचाइतों में सभी योजनाओं के विरियहलत जाच की गई जीला निर्वाचन पताधिकारी सफ जीला दंडा अधिकारी राजी अब्रावसंद वरा आदेश निर्वाचन अयोग बिहार दोरा अगामी नगर पाली का आम निर्वाचन 2022 के आवसर पर मद्दान केंदर की अस्थापना के समंध में विस्तिरित दिशा निर्देश निर्गत करते हुए मद्दान केंदर की अस्थापना एवं मद्दाताओं को उनके समंध कार्येकरम निम्न परकार से निर्धारित किया गया है उन्होंने कहा कि 9 जुलाई से 18 जुलाई 2022 तक मदान केंदरों के अस्थान का चिनहिती करन एब मदान केंदरों के साथ मदाताओं की संख्या की सौफ्ट वेर में प्रविष्ट किया जाएगा इसके साथ ही 29 जुलाई 22 को मद्दान केंदरों की सूची का प्रारूप प्रकासन भी किया जाएगा 19 जुलाई से 1 अगस 22 तक दावा आपत्ती की प्राप्ती की जाएगी वही 25 जुलाई से 6 अगस 2022 तक प्रकासन अब्धी में प्रापत्यों का निस्पादन किया जाएगा 7 अगस से 10 अगस 2022 तक पत्रक ए में अंगित मद्दान किंद्रों की मद्दाताओं का समंधन कर सौप्ट्वेर में इसकी प्रविष्टी की जाएगी 11 अगस से 14 अगस तक आयोग की वेबसाइट पर मद्दान किंद्रों के साथ मद्दाता सौची का अंतिम प्रकासित सौची का अप्लोट किया जाएगा तथा पत्रक एपर 16 अगस से 25 अगस तक आयोग का अनुमोधन होगा इसके साथ ही 29 अगस 2022 को मद्दान किंदर के अनुमोदन सूजी का आंतिम परकासिन किया जाएगा Global Healthcare and Diabetes Research Center जो बिहार में पहला अंतराश्य तक्नीक एवं आधुनेक सुविधाओं से लेस सूपर स्पेशलिटी डाइवेटीज के इंदर है जहां एक छट के नीचे डाइवेटीज से संबंदत सारी सुभिधाई मौझूद हैं जैसे के डाइबेटीज हार्ट केर, डाइबेटीज आई केर, डाइबेटीज निूरो केर, डाइबेटीज फूट केर, डाइबेटीज फॉर्मेसी और डाइबेटीज परहुग शाला. पता जीजस एंड मेरी स्कूल के पास रहम गंज, दर्बंगा, विहार. DMC के प्रिंस्पल डॉक्टर के एन मिस्रा, अधिक्चक डॉक्टर हरी संकर मिस्रा, वरिश्च चिकित्सक डॉक्टर भोला नायक, डॉक्टर केपी महासेट, मोटिवेशनल स्पीकर कंचन अस्थानिय संचालक आर्थी एवं सुधारक मंच पर उपस्तित रहें। कर्ये करम मे सौ से अधिक चिकित्सक उपस्तित रहें। वही कारिय करम का बीदबद उगाटन दीप परोजलन करकिया गया। अधिक चिकत्सक पर उपस्तित रहें। अधिक्षा के पत्पर हूं तो प्रतिकात्मक उपसे मुझे संवान दिया गया। इन्होंने जो संवान किया डाटनों के त्याग को मेहनत को सरहा उसके लिए धन्यवाद के पात्र है। और आज का दिन तो गुरू पुर्णिवान का दिन है। इस सभाब ना करके हमको एक बार देखने को मिला। यहां गुरू जैदा हैं चिस से कम है। इस तरह के समारों में यदि आप नोग नहीं आएगा तो हम लोगो कॉंट उसमें बाद है। अरे भाई आप काम किये आपको कोई संस्था सरा रही है उसका भी तो उस्था परदन होना चाहिए। इसको समान करना हैं नहीं करना है पिसको साहवी थे। तो हम लोग बोले इस तो समान करने की तैयारी कर ले इसलिए को यह समानित करता है उसको भी हम लोग उचाहिप करें। सब्सक्राइब करना कि लियर था सब्सक्राइब कर रहे हैं जब कि उन दिनों में कोई यह नहीं था वहां के मेडिकल कॉलेज के दीन, शुट्रिटेंडन, इन्वर्सिटी के वाइश चांसरर, बोले कि में बस दस मिनाट टाइम है, इसे टाइम नहीं अधिक देंगे, जिसे सर्व पांच मिनट के लिए आया है, हम सर्था रिस्ट करते हैं कि अपना इन्पोर्टेंट टाइम को यह करके भी आप बैठे हैं, वो इस चांसरर, धाई धंता बैठे रहे हैं कि धाई हज्यार की सबाती, उन्हें यह हैरान हुए कि जो हमारी शर्मान कर रहे हैं, वो ह हमारी वारियर्स को, डाक्टर्स को, जुनियर डाक्टर्स को, नर्सेज को, सफाई करमच्यारियों को भी सनमान होई करके, उनके नजरों को कोई भी भीमनता नहीं है, तकि सर्थ भी खड़ा हो करके, वो भी सनमान करने लगे हैं जीला प्रसासन दर्वंगा की ओर से आयोजीत 11 जुलाई से लेकर 13 जुलाई 2022 तक जीला परिशत के नौ निर्वाचित जनपरती निदियों का तीम दिवस्य गैर आवाज से प्रसिक्षन कार्येकरम बुद्वार को परिशत दर्वंगा के शवागार में प्रसिक्षन कार्येक का समापन हो गया। में प्रोस्स ने लिए इसे गाते सब्सक्राइब बहुती तो गाते सब्सक्राइब करें गर्ण जीरो से सभी पारसदों को पर्शिक्षान दिया ग्या ग्रिया ग्रिया पंचायती राज का कैसे अस्थापना हुई, किस तरह से विस्थार हुई, और क्या-क्या कार्ज है हमारे जिलापरशत का, जिलापरशत सब क्या-क्या काम कर सकते हैं, जैसे कि जो परसिक्षन मिला हम लोग को, जो हमारे समीतियां का कैसे गठन होगी, हम लोग जिलापरशत के करेंगे उसके लिए सारी भी सक्तिया जितनी भी सक्तिया उनके बारे में बताया गया जो कौन सा कारी हम कर सकेंगे कौन सा नहीं कर सकेंगे सकेंगे विकास कारियों की भी योजनाओं के बारे में बताया गया अपने करतब विकार निर्वहन कैसे करेंगे जिला परसद उसका जानकारी दी गई है जिससे हमको लगता है वह समाज के अंति व्यक्ति तक योजनाओं का लाग लेगा जो हमारे पारसद लोग ने तीन थी अच्छा ढ़ंग से जानकारी लिए हैं जिससे आगे की कारियों करने में हम लोग को सब्भलता है परचतर में आजादी का अमरित महपसों के आउसर पर तिरंगा जंडा निर्मान केंद्र सिल्प ग्राम महिला उतपादक कंपनी लिमिटेट का उधगाटन एकमी घाट लहरिया सरा में किया गया जिसमें उपडिकास आयुक दरभंगा अमरिसा बैंस के दौरादी पर उजलित कर कारिये करम का उधगाटन किया गया वही इस कारिये करम में कई अन्य लोग भी मौजूद रहे हैं इसके अंदर हम लोग जल्सा मुझे बताया गया है पूरे बिहार स्टेट में पहला ही डिस्ट्रिक्ट है जिसने हर जंडा कारेकरम के तहर काम शुरू किया तो हम लोग इस कंपनी के माभियम से जंडा थ्यार करवा रहे हैं वो तीन साइजस में जंडा थ्यार कर रहे हैं और हमको यह वले जंडाओं को पिक्वाना है पूरे जिला में 15 अगस्ट को जो हमारा स्वतंसवा दिवस है उस पर फहराने के हिए तो महिलाएं तब इसमें लगी हुई है यहां पर काम शुरू हो गया है आथ से और किस तरह हम लोग इसको घर तक लेकर जाएंगे और किस तरह अन्या इसे सरकारी दफ्तर हो गए हूँ या स्कूर्ज हो गए या अन्या सपोज वस्पिटल्स हो गए या जीविका के समोग क लेकर जाना है उस पर हम लोगी कारे प्रणाली बनाएंगे जिससे कि हम लोग डिस्ट्रिक में बहुत अच्छा बहतर इसका इंप्लिमेंटेशन कर पाए और कारे बता ने पहले बताया ही है कि यहां पर पहले मास्क का काम होला था जो भी महिला थी जो स्टेजिंग कर रहे पहले मास्क का काम करें बट अभी जो हमारा 15 अगस आ रहा है जो पच्छतरवक अमरित महुतसवक जो हमारे हम बनने वाला है तो उस पर हम लोगों ने सोचा कि प्लास्टिक बैन होके है इक जुलाई से तो अब प्लास्टिक की तो जंडा वो बिकेगी नहीं तो अब हम लो की जो महीला है उससे हम लोग स्टार्ट करवा सकते हैं तो ऐसा जियन सर की तरफ से हम लोगो एक साजेशन मिला की जितनी भी महीला है उनको घंडा में जंडा बनाने में हम लोग लगा सकते हैं अपरन करता को गिरप्तार नहीं करने एबम अनुसंधान में बिरोल पुलिस द्वारा कोताही ब्रत ने तथाने सपक्स CID से जाज की मांग को लेकर बिरोल थाना कांड संख्या 149 अवलिंग 2022 गुमसुदा क्रिशन कुमार सर्मा के परिजनों की ओर से एक दिवस्य आमरन अंस का आवजन जिला दिकारी के समक्स धरनास्तल प्रित किया गया फिर मेरे भाई पूच्छ ताच किया गया तो बोला तेरे भाई एक बेक बाले के साथ गया है तू अपना सैक्टि यहां से लिए जाओ फिर मेरे भाई को से तसलिह नहीं हुआ ग्रामी ठाणा के पास गया फिर वहां से एक मेसेज आया है फोन पे पांच लाग के धंकी वरा मेसेज आया है जो आपके भाई अगर आपीश चाहिए तो पांच लाग रुपईया लेके मुधवे रेलबोय स्टेशन के पास आजो नहीं तो पुलीस में जाने की गलती की तो तुम्हारा भाई वापीश नहीं मिलेगा जो हमरे भाई को अपरन कॉलिल के हैं अराय में आए वी चुकल से कोई पता नहीं चल रहा है हमर ग्रम दोकली धाम छिये खाना भी रोल लादरवंगे श्तर छिये हमर नाम विशनु देव सर्मा छिये भाई के नाम लें किशनु कुमार सर्मा हम दूर भाई और एक बाहां हमर जो हमर भाई ने घर के गड़ियों नहीं रहा है जेकि यह राय में ना सकोई उनकर पते हैं अमीज जी फॉन का वजे लिखेन जहाओ एक अधिया से भीट करें बजे वह बेठा लिखा लिखेन उनका यहां साइकल से फिर दोबर आई तक घर नहीं लिखेना देवी पती अस जोग पासबान ने वर्जे पुली सदिक्षप को एक आवेदन दिया है जिसमें अपने ही परोसी द्वारा जबरदस्ती तरीके से सरोचाले बनाने से रोका जा रहा है जिसको लेकर उन्होंने कई बार सदर थाना को सुचना दे चुका है लेकिन थाना द्वारा कोई उचि देखा भी था और बोला था कि तुम्हारा कागज बिल्कुल सही है फिर भी हमें हमारे जमीन में सोचाले बनाने से रोका जा रहा है और साती हम लोगों को लगतार मार पीट गाली को लोज एवं धमकी भी ती जा रही है ममला यह है कि हम अपना नीजी जमीन में बातरूम बनावाई छाली हमरा जगरा लराय कैलक मारलक पिढ़क हमरा अपना बीस साल से हमरा जमीन हर अपने हमरा बीस साल से जमीन हर अपने हम अपना नीजी जमीन में हम बातरूम बनावाई छाली हमरा बातरूम ने बनावे देल पुलिस के ख़हएगे निखनेद काल्की से सदरधना खबर केल शेрьं जैब जी जूज जुज जौह तॉ आपको जमीन हो जाएगा जिसका आगात है उसी का जमीन होगा झाल झाल